Ram Ram, जय हिंद। जिनको भी वेट गेन करना है, एक तो घर के बाहर ही सब ठीक है, जिनको भी वेट गेन करना है उनके लिए हम कुछ स्मूदी बता रहे हैं और ये स्मूदी वो हैं जिनको पीने से मतलब वेट गेन में बहुत हेल्प मिलेगी। मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर तुम वज़न बढ़ा रहे हो तो इनको ज़रूर ऐड करो डेली बेसिस पे, तो वेट गेन जो कर रहा है उसका प्रोसेस तेज़ हो जाएगा, ठीक है। और एक चीज़ और हम बता दें, हम एक नेचुरल वेट गेनर बनाते हैं जो कि बारह सौ पचास रुपये का मिलेगा, जिसको कि आप इस नंबर पे पेमेंट करके अपने घर मंगा सकते हो, बहत्तर छः सौ अट्ठासी जीरो पंद्रह अठहत्तर। इस नंबर पे बारह सौ पचास रुपये का पेमेंट करके घर पे अपने मंगा सकते हो, ठीक है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे किसकी, हम बात कर रहे हैं six days weight gain smoothie के बारे में, अलग अलग दिन, ठीक है। सबसे पहले क्या है, सोमवार को क्या लोगे तुम। अब इसमें देखो, मतलब इसको ऐसा नहीं कि लिख दिया है सोमवार को तो सोमवार को ही लेना है, इसको तुम ऊपर नीचे कुछ हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। सोमवार को एक गिलास दूध, ठीक है, सोमवार को एक गिलास दूध, पचास ग्राम ओट्स, एक गिलास दूध के साथ पचास ग्राम ओट्स उसी में मिक्स कर देना, ग्राइंड कर देना, ठीक है। उसमें हनी, एक चॉकलेट दस रुपए वाली जो भी आती है, और एक चम्मच पीनट बटर, ये स्मूदी तैयार कर लेना। लगभग पाँच सौ कैलोरीज से ऊपर ही तुम्हें मिल जाएंगी इसमें, ठीक है। ठीक है, इसमें थोड़ा सा फैट भी है लेकिन कोई दिक्कत नहीं, चल जाएगा अभी शुरुआत के लिए, बाद में इसको कट डाउन कर लिया जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरे मंगलवार पचास ग्राम सत्तू। सत्तू देखो एक वेट गेन शेक के तौर पे इस्तेमाल किया जा सकता है क्योंकि इसमें कैलोरीज अच्छी खासी होती हैं, तो सत्तू को एज आ मतलब हेल्थ ड्रिंक के साथ साथ वेट गेन ड्रिंक के तौर पे भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो पचास ग्राम सत्तू जिसमें कि दूध का इस्तेमाल करना है, और अगर पचता नहीं है तो हम ये कहेंगे दूध, सॉरी इसमें दूध लिख दिया है बट दूध मत डालना, सत्तू के साथ दूध बिल्कुल भी ना लेना, पानी के साथ ले लेना, ठीक है, पानी और नमक बस। इसके अलावा दूध मत ऐड करना। जो लोग भी स्मूदीज़ की बनाते हैं दूध डाल के डाइजेशन के लिए अच्छा नहीं है। इसको हफ्ते में दिन में दो बार, मंगलवार को दिन में दो बार इसको लेना है। तीसरी चीज़ बुधवार एक गिलास दूध जिसमें कि दस रुपये वाली आइसक्रीम डिब्बी वाली आती छोटी सी, उसमें आ, देखो शुगर तो होता ही, कोई दिक्कत नहीं, बट एक फ्लेवर भी आ जाएगा और साथ ही साथ वेट गेन करने के लिए एक्स्ट्रा कैलोरी जो चाहिए अभी के लिए वो भी मिल जाएंगी, ठीक है। चार खजूर और एक चम्मच देसी घी, तो इसमें भी बहुत अच्छी कैलोरीज मिल जाएंगी। और डाइजेशन का ध्यान रख रहे हैं इसलिए डेली हम मतलब स्मूदी जो है वो बदल रहे हैं, ठीक है। डेली हर दिन कुछ नया ला रहे हैं क्योंकि डाइजेशन का भी हमें ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद बृहस्पतिवार को दो सौ ग्राम दही, क्लियर है, बृहस्पतिवार को दो सौ ग्राम तुम दही लोगे, धागे वाली मिश्री आती है वो, और आठ से दस काजू उसी में डाल देना और इसका भी मिश्रण बना लेना, बढ़िया सा सेक बना लेना, ठीक है। शुक्रवार को एक गिलास दूध, बस दूध के ऊपर जो क्रीम होती है ना, जो मलाई अपने यहाँ बनती है दूध के ऊपर, उसको भी ऐड कर लेना उसी में, और दो केले, दो केले और दालचीनी पाउडर, ठीक है, दो केले और दालचीनी पाउडर, ये ध्यान रखना। दालचीनी पाउडर नहीं हो तो टुकड़ा थोड़ा डाल देना, डाइजेशन के लिए अच्छा होता है। शनिवार को क्या करना है, सत्तू, जो कि चना और जौ दोनों से मिलता है और गुड़ के साथ। इतना बस हफ्ते में ट्राई करो, यकीन मानो वेट गेन का जो प्रोसेस है वो फास्ट हो जाएगा तुम्हारा। वेट गेन करने में तुम्हारी ये बहुत हेल्प करेंगे, ठीक है। तो ट्राई करो और ट्राई करके हमें बताना ज़रूर। Ram Ram, जय हिंद।